Hello dear student, आप सभी का स्वागत है 4exam Power में। अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th class Hindi का वायरल प्रश्न, और ये प्रश्न आपके 5 फरवरी को छपने वाले हैं, ठीक है, आपके फाइनल एग्जाम में, है ना। तो सारे प्रश्न, सारे से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एकदम अंत तक देखिएगा, और आपको मैं चैलेंज देता हूं कि आपको इस वीडियो में जो है ना सो टोटल 35 प्रश्न बताए जाएंगे, और 35 प्रश्न में आप कितना प्रश्न का आंसर पहले से जानते थे, है ना, आपको कमेंट करके बताना है, है ना। सारे के सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, यहाँ से आपके एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न छपने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और उससे पहले मैं बता दूं, ये वीडियो है ना, ये पार्ट 2 वीडियो है। इससे पहले हम लोग एक वीडियो देख चुके हैं वायरल प्रश्न वाला, है ना, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, है ना, इसको देख लीजिए, उसके बाद जो है सो वो वाला वीडियो देख लेंगे, है ना। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न है, अर्धनारीश्वर शीर्षक निबंध में शंकर और पार्वती का किस प्रकार का रूप वर्णित है? इसका सही उत्तर क्या होगा? आदर्श होगा, यथार्थ होगा, कल्पित होगा, और ऑप्शन डी है वास्तविक हो जाएंगे। इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर सी वाला कल्पित। ऑप्शन नंबर सी वाला क्या है? तो कल्पित हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। प्रश्न क्या है दोस्तों, देखिएगा, है ना। प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर किस विश्वविद्यालय में उप कुलपति के पद पर थे? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए वाले हो जाएंगे भागलपुर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना सो बिल्कुल करेक्ट उत्तर है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा, अगला प्रश्न है, नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमाएं हैं, किस रचनाकार की पंक्ति है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे 37 नंबर का, है ना, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी वाले रामधारी सिंह दिनकर। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपके समक्ष आ जाते हैं। अगला प्रश्न, नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमाएं हैं, यह पंक्ति जो है किस शीर्षक पाठ से है, आपको यह बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, ओ सदानीरा, सिपाही की माँ, अर्धनारीश्वर, और ऑप्शन डी है परगीत और समाज। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर हो जाएंगे सी वाले, ठीक है, अर्धनारीश्वर जो है ना सो इसका सही उत्तर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर देखिएगा अगला आपके समक्ष आ गए हैं, है ना। प्रश्न, दिनकर जी को निम्न में से कौन सा पुरस्कार दिया गया था? यहाँ पे चार ऑप्शन है, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और ऑप्शन डी है पद्म। तो 39 का राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे पद्म विभूषण, सॉरी पद्म भूषण, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है सो बिल्कुल सही उत्तर है। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समक्ष आ जाते हैं, अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक कौन है या, या अर्धनारीश्वर किसकी रचना है, आपको ये बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी वाले हो जाएंगे रामधारी सिंह दिनकर का। ओके, क्वेश्चन नंबर देखिएगा अगला प्रश्न आ गया है दोस्तों। प्रश्न क्या है, रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन सी है? उसने कहा था जूठन, त्रिच, अर्धनारीश्वर। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी वाले हो जाएंगे अर्धनारीश्वर, ठीक है। अगला प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर के पिता का क्या नाम था, आपको ये बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी वाले रवि सिंह, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिएगा नेक्स्ट क्या है।
प्रश्न आ गया है, निम्न में रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन है, यहाँ पे आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे, ठीक है, बी वाले, सॉरी इसका करेक्ट उत्तर है ऑप्शन नंबर सी वाले उर्वशी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट उत्तर हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अर्धनारीश्वर का किस विद्या से संबंध है, आपको ये बताना है। और ये जो प्रश्न है ये एम वी वी आई प्रश्न है, ये प्रश्न आपके एग्जाम में छपने वाले हैं, ठीक है, ये प्रश्न आपके एग्जाम में छपने वाले हैं दोस्तों, है ना, तो इसको अच्छे से रट लेंगे, ओके। और आपको मैं बता दूं, आपको इसी प्रकार से हर एक वीडियो मिलेंगे, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे, ठीक है, कहानी। और आपको ये बताना है कि आप पैंतीस प्रश्न में इस वीडियो में अभी देखने वाले हैं पैंतीस प्रश्न, और पैंतीस प्रश्न में आप अपने मन से कितना प्रश्न का आंसर जानते थे आपको कमेंट करके बताना है। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। प्रश्न है, अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ में कौन स्वकृत स्ववृत बन गया और नारी को उसने जो है सो आ, कली मान लिया, आपको ये बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी वाले, ठीक है, पुरुष। ऑप्शन नंबर डी क्या है, तो पुरुष हो जाएंगे, ओके। क्वेश्चन नंबर देखिएगा, अगला प्रश्न आ गया है दोस्तों। प्रश्न है, नारी तो हम हूँ करी तब न किया विचार, जब ना जब जानी तब परिहरी नारी महाविकार, यह पंक्ति किस पाठ से है, आपको ये बताना है। ये जो पंक्ति है ना ये किस पाठ से है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे डियर ऑप्शन नंबर ए वाले, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए वाले क्या है, तो अर्धनारीश्वर जो है सो इसका सही उत्तर हो जाएंगे। अब चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं अगला, अगला प्रश्न आगे है। प्रश्न है दोस्तों, दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ अथवा ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना है, आपको ये बताना है। तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे कौन सा, तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे उर्वशी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी क्या है, तो ऑप्शन नंबर बी है उर्वशी, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं अगला प्रश्न आपके समक्ष आ गए हैं, देखिएगा क्वेश्चन क्या है, युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे कौन सा, तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले कुरुक्षेत्र। ऑप्शन नंबर बी वाले क्या है, तो कुरुक्षेत्र जो है सो इसका करेक्ट उत्तर है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा अगला, अर्धनारीश्वर कल्पित रूप है, है ना, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर हो जाएंगे ए वाले शिव और पार्वती का, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए वाले क्या हैं, तो शिव और पार्वती का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर देखिएगा अगला प्रश्न, जयप्रकाश नारायण ने किस साल छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया दोस्तों, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है और ये प्रश्न एम वी वी आई प्रश्न है ना, ये प्रश्न जो है एम वी वी आई है, तो इसको अच्छे से रट लेंगे, ठीक है। ये प्रश्न छपने वाले हैं, ठीक है, छपने वाले हैं, है ना, छपेंगे डियर, है ना। इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर हो जाएंगे सी वाले उन्नीस सौ चौहत्तर में, ठीक है, उन्नीस सौ चौहत्तर इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा, अगला प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण के पिताजी का क्या नाम था, आपको ये बताना है, ठीक है, इनके पिताजी का क्या नाम था, तो इसका करेक्ट उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे हरसु दयाल, ठीक है, इसका राइट उत्तर हो जाएंगे हरसु दयाल, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी वाले। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समक्ष आ गए हैं। प्रश्न है, संपूर्ण क्रांति जो है सो किसकी रचना है, आपको ये बताना है। इसका राइट उत्तर क्या हो जाएंगे, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी वाले जयप्रकाश नारायण का, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएंगे। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समक्ष आ गए हैं। प्रश्न है जयप्रकाश नारायण का जन्म कहाँ हुआ था? यहाँ पे चार ऑप्शन है, है ना, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले सितारा सिताब दियारा में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी वाले क्या है? सिताब दियारा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रश्न है बुध का कांटा रचना है, तो बुध का कांटा किनकी रचना है? बालकृष्ण भट्ट का, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का, जयप्रकाश नारायण का और ऑप्शन नंबर डी है राम नामवर सिंह का। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले चंद्रधर शर्मा गुलेरी का। ओके, क्वेश्चन नंबर देखिएगा, अगला प्रश्न आगे है, देखिएगा, है ना। प्रश्न है चंद्रधर शर्मा गुलेरी किस सदी के प्रमुख लेखक थे? यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी वाले बीसवीं सदी के, ठीक है, बीसवीं सदी इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर देखिएगा, नेक्स्ट प्रश्न क्या है दोस्तों, गुलेरी जी ने कुल कितनी कहानियां लिखी? एक, दो, तीन और ऑप्शन नंबर डी है चार। तो क्या हो जाएंगे इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी वाले बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे तीन कहानियां, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी क्या है? तो तीन कहानियां जो है सो लिखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समक्ष आ जाते हैं। प्रश्न क्या है दोस्तों, देखिएगा, है ना, प्रश्न आगे है, उसने कहा था कहानी का नायक है, तो कौन है उसने कहा था कहानी के नायक? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए वाले हो जाएंगे लहना सिंह, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए वाले हो जाएंगे लहना सिंह। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न आगे है, निम्न में से कौन सी रचना गुलेरी जी की नहीं है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट उत्तर क्या हो जाएंगे? इसका राइट उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी वाले हर हारे को हरिनाम से, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी वाले जो है ना सो करेक्ट उत्तर है। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न आगे है, उसने कहा था कहानी है, तो उसने कहा था कहानी किस प्रकार का है? यहाँ पे देख सकते हो युद्ध की कहानी है, दिव्य प्रेम की कहानी है, प्रेम पर बलिदान होने की कहानी है, या तो फिर ऑप्शन नंबर डी वाले हो जाएंगे इनमें से सभी। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी वाले इनमें से सभी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी वाले क्या है? तो इसका करेक्ट उत्तर है। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न आगे है, उसने कहा था कहानी में किस शहर का चित्रण है? ये प्रश्न जो है सो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे ये वाले, ठीक है, अमृतसर। ऑप्शन नंबर ए वाले क्या है? तो अमृतसर इसका सही उत्तर हो जाएंगे। अगला प्रश्न आगे है, लहना सिंह के गांव का क्या नाम था? मगरे, मांझे, कटरा और ऑप्शन नंबर डी है तेलघरी, तेलघरिया। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले हो जाएंगे मांझे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी वाले क्या हो जाएंगे? मांझे हो जाएंगे। अगला प्रश्न आ जाते हैं, है ना, प्रश्न देखिएगा, पलटन का विदूषक कौन था? पलटन का विदूषक कौन था दोस्तों? हजारा सिंह था, मुख्तार सिंह था, वजीरा सिंह था, कुलदीप सिंह था। तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर कौन सा? तो सी वाले हो जाएंगे वजीरा सिंह, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गए हैं, जर्मन लेफ्टिनेंट को किसने मार गिराया? सूबेदार ने, बौद्धा सिंह ने, लहना सिंह ने, वजीरा सिंह ने। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी वाले लहना सिंह ने। ऑप्शन नंबर सी वाले क्या है? तो लहना सिंह इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न आगे है, प्रश्न है निम्न में से किस कहानी में गैगरिन का उल्लेख किया गया है, ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन है, उसने कहा था रोज, त्रिच, रस्सी का टुकड़ा। इसका सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी वाले रोज, ठीक है। और गैगरिन जो है सो ये क्या है आपको ये बताना है, ठीक है, ये किस प्रकार का जो है सो एक जो है सो है, है ना, आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है, गैग्रीन क्या है। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, है ना। प्रश्न आ गया है, मालती किस कहानी की पात्र हैं? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, सिपाही के माँ रोज, तिरेज और ऑप्शन डी है गोरा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी वाले रोज हो जाएंगे। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, प्रश्न आ गया है दोस्तों। प्रश्न क्या है, रोज शीर्षक कहानी में किसने पूछा तुम कुछ पढ़ती लिखती नहीं हो? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, लेखक ने, पति ने, भाई ने और ऑप्शन डी है चाचा ने। इसका राइट उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए वाले लेखक ने। ऑप्शन नंबर ए क्या है, तो लेखक इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएंगे। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा, आपके समक्ष आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रश्न है मालती के पति का क्या नाम था? यहाँ पे चार ऑप्शन है, युगेश्वर, महेश्वर, राजेश्वर, परमेश्वर। इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी वाले हो जाएंगे महेश्वर, ठीक है, विल बी द राइट उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी वाले। ओके, अगला प्रश्न देखिए, देखते हैं दोस्तों, प्रश्न आगे हैं, बचपन में खेलने के लिए सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन अज्ञेय ने कौन सा नाटक लिखा था? यहाँ पे जो है सो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएंगे सी वाले, ठीक है, इंद्र सभा। इंद्र सभा जो है ना इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपके समक्ष आ जाते हैं, है ना। और रोज शीर्षक कहानी में मालती मिट्टी का बर्तन जो है सो गर्म पानी से क्यों धो रही है, आपको ये बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, खाना रखने के लिए, खाना बनाने के लिए, पानी रखने के लिए, ऑप्शन नंबर डी है दही जमने के लिए। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी वाले हो जाएंगे दही जमने के लिए। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समक्ष आ जाते हैं, ठीक है। प्रश्न है तार सप्तम का संपादक कौन है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका सही उत्तर आप सभी को कमेंट में बताने, ठीक है, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है डियर, है ना। आप सभी बच्चे को जिनको जिनको पता है आप बताएंगे, ठीक है। और आपको ये बताना है कि आप पैंतीस प्रश्न में कितना प्रश्न का आंसर जानते थे। इस वीडियो को लाइक कर देंगे और जो है सो इसका पार्ट थ्री में जो है सो एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट वायरल क्वेश्चन जो है सो हम लोग और देखेंगे, है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, इसका जो है सो एक पार्ट और आएगा, ठीक है। और जो है सो एकदम बढ़िया से हम लोग क्वेश्चन देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.
आपका फाइनल परीक्षा काफ़ी करीब आ चुका है और काफ़ी स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम है कि उनका तैयारी अच्छे से नहीं हुआ है, ठीक है। इसी स्थिति को देखते हुए हमारे अनुभवी शिक्षकों के द्वारा एक ऐसा पीडीएफ तैयार किया गया है कि आप अभी से पढ़ करके आप 90 प्लस ला सकते हो। इसका मैं 100% गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसका कुछ चार्जेस है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप एसएमएस करें seven two seven four eight double zero eight nine one पर।